मुझा नमस्कार कारिकरम खास मुलाकात में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और खास मुलाकात में आज हमारे साथ कॉंग्रेस के एक ऐसे वरिष्ट नेता है जिनोंने कॉंग्रेस के साथ ना सिर्फ एक लंबा सफर तैय किया है बलकि इस लंबे सफर में चाहे मैं बात करूं कॉंग्रेस की एक ऐसी लीडर जिनकी वेक्तित्यों की धमक ना सिर्फ भारत बलकि अंतराष्टे स्तर पर भी बहुत शिद्दत से महसूस किगई इंद्रा गांधी जी की में बात कर रहा हूं। उनके साथ भी उन्होंने काम किया। फिर इंद्रिया जी के पुत्र और प्रधान मंत्री राजीव जी के साथ भी काम किया। और फिर जब नभे के दशक में सोनिया जी और उनके बाद राहुल गांधी जी का आगमन हुआ तो उन्होंने सोनिया जी और राहुल गांधी जी के साथ भी काम किया। कॉंग्रिस की राजनीती में वो शान्ती संतुलन और बिना पेक्षा के चरह वती चरह वती वाली मुद्रा के राजनेता रहे हैं, जिनकी संख्या मुझे शायद अब ये कहने में संकोच नहीं है कि बहुत कम है। वो निश्चित तोर पर एक सधे हुए और संतुलन वाले अंदाज में अपनी राजनीती को लेकर आगे बढ़ते रहे हैं, ना इस लंबे काल में जो चार दश्कों से भी अधिक फैला है, ना उन्होंने अपनी महत्तो कांग्शा का विस्तार किया, ना उन्होंने कभी कभी हस्तक शेप करने की कोशिश की, और ना मध्यप्रदेश के वरिष्टतम निताओं में शुमार होते हुए उन्होंने मध्यप्रदेश की राजनीती में कभी अपनी किसी इच्छा या अपनी महत्तो कांग्शा को बाधा के तौर पर प्रस्तूत किया, तो आज उनसे बा और कॉंग्रेस के वरिष्टतम निता, सुरेश पचवरी जी से बहुत स्वागत करता हूं, पचवरी जी आपका, जी, सबसे पहले एक चुनौतिपूर्ण समय है, और मुख्यमंत्री जी को भी आपने समय समय पर, मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान जी को भी आपने वो चीजें उन तक भी पहुचाने की कोशिश की है, कटिंग एक्राउस दी पार्टी लाइन, मैं जानना चाहूंगा, क्योंकि ये समय अपनी राजनीतिक प्रतिपधताओं के साथ, उन से उपर उठने का भी है, किस तरह आप देखते हैं, कोरोना के लिए हमें किस तरह से इस चुनोती का सामना करना है, और क्या रचनात्मक सुझाओं आपके हैं, जी, देखिए शरजी, पूरे देश के लिए और हमारे प्रदेश के लिए ये चुनोती पूर्ण संक्रमन काल है, जी, और इस से निपटने के लिए हम सब को मिल जुन कर सकारात्मक सोच के साथ किया जाए इस बात का पक्षदर नहीं हूं, बलकि मेरा सोचना है कि यदि इनसानियत करा रही हो, तब चुपीस साधना एक गुना है, और एक सामाजिक अपराद है, और आज यही इस सिती हमारे प्रदेश और देश में हो गई है, जब पूरोना का संकट है, और लोग अत् परेशान है, आज जरूरत इस बात की है, कि हम मीन मेख निकालने के बजाए, खामिया और कमिया केवल देखने के बजाए, हम सकारात्मक सुझाओ दें, और इस द्रश्टी से मैंने प्रदेश के आदरनी मुख्य मंतरी जी को यह विनम रागरह किया है, कि जो कोविट टेस् की रिपोर्ट लोगों को बहुत देरी से मिल रही है, वो अभी लंब मिले और उसके लिए जो प्राइवेट लेब बाले मनमाने धंड से वसूली कर रहे हैं, उस पर अंकुष लगे, साथ ही मैंने यह भी अन्रोथ किया है, कि कोरोना मरीज के लिए जो इंजेक्शन रेमड सुविधा की आवशक्ता होती है, वह समय रहते समुचित रूप से उपलब्द कराई जाए, और मैं याद कर रहा हूं कि 10 सितंबर 2020 को इस संबंद में मैंने मुख्यमंत्री जी को ट्वीट फारवर्ड करते हुए अपना और उस ट्वीट मैंने यह अन्रोथ किया था, कि मेडिकल ऑक्सीजन, रेमडिसिवेर इंजेक्शन और परियाप चिकित्सा सुविधा की कमी होगी और कोरोना मद्विदेश में बढ़ता जा रहा है, इसको ध्यान में रखते हुए वो केंद्र सरकार से समय रहते पहल करें, इसी संबंद में वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइज ने ऐसे अनेक मेडिकल एक्सपर्ट ने भी आगे आगा किया था, कि आगे आने वाला समय भया भया होने वाला है, इसलिए सबी जगाराज्य सरकारें और केंद्र सरकार इस इसको बहुत घंबीरता से ले, आज यही हमें बहुत अफसोस के साथ सूचना मिल रही है, यह दु रेक्शन रेमडिसिबर नहीं मिल पा रहा है, अस्पतालों में समुचे चिकिसा सिविधा नहीं मिल पा रही है, अस्पतालों में मेडिकल ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, इस से इस सिती और भया भय होती जा रही है, मैंने यह भी अन्रोद मुख्यमंद्री जी से किया है, कि जो जो कोरोना एप के जरीए जो जानकारी दी जाए कि कहां कितने बैड उपलब्द हैं किस अस्पताल में रैम डिसिवर कितना उपलब्द है कितना मेडिकल ऑक्सीजन उपलब्द है इसकी सही जानकारी दी जाए मैं सही सब प्रयुक्त कर रहा हूँ और यह जो हमारे रैम इंजेक्शन बनाने वाली फॉर्मिस्टिकल कंपनी है जो मेडिकल ऑक्सीजन बनाने वाली जो निर्माता कंपनी है उनसे मुख्यमंत्री जी कृपा पूर्वक सीधी बात करें जो उन्होंने अब शुरू किया है मैं शब्द अब प्रयुक्त कर रहा हूं साथ ही केंद्र सरक में यदि कोई राज्य मना करता है और केंद्र सरकार इस बात के लिए पहल करती है तो यह आवश्यक हो जाता है कि वो सारी जो चीजें हैं चाहे वो इंजेक्शन हो चाहे ऑक्सीजन हो चाहे वेंटिलेटर हो चाहे अन्य मेडिकल सो विदाएं वो उपलब्द कराई जाना चाहे तो मैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि हम इस संक्रमनकाल से निपटने के लिए मिल जुलकर आगे आएं चाहे हम विरोधी दलके हों चाहे सत्तारून दलके हों और मुझे अच्छा लगा जब मुख्यमंत्री जी ने कल राज्य के वासियों के नाम संदेश दिया त हम अब बहतर इंतजाम करने की कोशिस कर रहे हम परियाप्त यह रेमडिसिविर इंजेक्शन हो औक्सीजन हो यह इंतजाम में लगें यह उनकी सुईकार रोकती है यह खुलापन है यह पारदशीता है इससे पहले क्या बोला जा रहा था कोई कमी नहीं है कोई कमी नहीं है तो लोग अस्पताल पहुंच जा रहे थे कि बैट मिल जाएगा कोई घबरानी की जरूरत नहीं है तो लोग सड़क पे निकला रहे थे तो पहले और अपकी बात में फर्ख है और मैं विनम्रता पूरवा की यह कहना चाहता हूं कि जिसका जो दायत्व है वो उसको सद्धा में बैठे हुए महत्पूर्ण अधिकारी हैं वो इसकी समीच्षा करें कोरोना की अगर वही मास्क माटने में लग जाएंगे वही गोला बाटने में लग जाएंगे तो हमारे जो समय का सही सदुप्योग है वो नहीं हो पाए विलकुल आपने काफी जरूर बात आ वो महत्पूर्ण बात यह लगी कि आपने जो भी बातें की उसका बहुत बड़ा पक्ष जो रहा है वो कंस्ट्रक्टिव सजेस्टिंस का है जिसकी जरूरत है हमें कि अपने नहित राजनीतिक स्वार्थों से उपर उठकर हम आगे पढ़ें पच्छोरे साब आप एक क्या आपको नहीं लगता कि यह भी बड़ा आनफार्चुनेट पार्ट है कि देश में पांच राज्यों के चुनाव हुए मद्धिप्रदेश में भी दमों का उप चुनाव हुआ लेकिन इस पर कोई डिवेट पलिटीशन की तरफ से नहीं हुई आप से पहले हमने बात की भूपेश बगेल जी से उन्होंने इसको बहुत इमांदारी से स्वीकार किया जो हमें भी अच्छा लगा उन्होंने कहा कि पांच राज्यों के चुनाव में मैं भी गया लेकिन मैंने यह नहीं कहा कि रैलियां रोकी जाएं राउल गांधी जी ने अभी जरूर अपनी सार निर्वाचान आयोग की साब आगे बढ़ाई है चुनाव अभी जरूरत नहीं है जी यह आपने बहुत बहुत अच्छी बात उठाई है मेरा अपना व्यक्तिकत इस्तर पर यह सोचना है कि सारे राजनेतिक पार्टियों को मिल जुलकर इस दिशा में पहल करनी चाहिए थी कि रैलियों वग्यरा से वो अपने आपको दूर रखते देर आयत दुरुस्त आयत चुनाव आयोग ने एक राजनेतिक पार्टियों की बैठक बुलाई मैं कोई यह कॉंस्टिशनल अथॉर्टी है चनव आयोग उस पर टिपड़ी नहीं करना चाहूंगा लेकिन इस दिश को फास उड़ा रहे हैं लेकिन इन चीजों की चिंता नहीं करना चाहिए उन्होंने जो फैसला लिया रेलियों में भाग नहीं लेने का वो सही फैसला लिया अब उसमें जो दूसरी बात कही जा रही है तो मैं इसके दूसरे पक्ष में कह रहा हूं कि हमारे प्रदेश के फिर क्या बात होगी इसलिए जो सही नहीं लिया जाता है उसको स्राहना चाहिए और उस पर अमल होना चाहिए बढ़ी सीधी सीधी बात है शरच जी कि हम ये सब काहे के लिए कर रहे हैं जनता के वोट के लिए कर रहे हैं जब जनता ही नहीं बचेगी तो हम किसका वोट लेंगे हम ये सब समय काहे में लगा रहे हैं ये समय जो है कोरोना के प्रबंदन में लगाने का समय है ये चुनाओ प्रबंदन में हम समय लगाएं यह यह इस बात का तकाज़ा नहीं है हमारी वरियता होना चाहिए कि चुनाओ प्रबंदन के साव वजाएं हम कोरोना का प्रबंदन करें अनफॉचनली ऐसा नहीं हो पाया यह बहुत इंपॉर्टन बात है बिल्कुल ठीक बात है कि यह समय कोरोना प्रबंदन का है पचरी सब मैं थोड़े भविश्य की एक सवाल की तरफ में बात कर रहा हूं तीसरी लहर भी निश्चित तौर पर आ सकती है इसको रूलाउट हम नहीं कर सकते हैं इसको खारिज नहीं किया जा सकता क्या यह बिल्कुल सही वक्त नहीं है कि केंद्र इस्तर पर और राज्यों के इस तर पर पक्ष और विपक्ष दोनों महत्वपूरून दलों को अलग अलग राज् पंजोरी थी जिसकी वज़े से ऐसा हुआ हम तैयारी नहीं कर पाएं लोगों के लापरवाईयां जिम्मेदार थी तीसरी लहर के लिए हमारी मजबूत तैयारी की नीव अभी से रखी जानी चाहिए श्रच जी आप से सोभागे से इस क्राइसिस मैनेजमेंट कमेंटी में ह आपको input मिल रहा होगा कि आगे आने बाला समय कितना कठिन समय है और यह समय सरकार के लिए एक परिक्षा की गड़ी है ना केवल सरकार के लिए बलके राजनेतिक दलों के लिए भी सामाजिक संस्थाओं के लिए भी और medical faculty के लिए इसके लिए हम सब को मिल जुलकर विचार करना पड़ेगा व्यापक द्रख्ष्टी से तैयारी सही समय पर करना होगी डॉक्टर मनमौन सिंग जी ने जो अपने letter में कल लेक किया है कि हम advance preparation करें इस crisis से निपटने के लिए और मैं वही निवेदन मुख्यमंत्री जी से भी करना चाहता हूँ पूरु प्रदान मंत्री में ने तो प्रदान मंत्री से छे मां की advance preparation की बात करिये मैं अपने प्रदेश के मुख्यमंत्री जी से विनम राग्रे करना चाहूँगा कम से कम तीन मैने का advance action plan बनाए उन्होंने प्रदेश की जंता के नाम संदेश में सुल्कार किया कि first week of April में लगबग 131 जो है वह वह कि जरूवत हमारे पास जो है आपूरती की स्थिती थी और अब 444 हो गई है जो बाद में और बढ़ेगी मतलब अप्रेल तक में 111 मैट्रिक तन थी अब आप अंदाज करिए इसके अलाबा लगब 21,000 बैट की उस समय हमारे पास जो है व्यवस्था थी जो आप बढ़कर चालीस हजार से उपर और तीस अपरेल तक पचास हजार से उपर हो जाएगी यह मुख्यमंत्री जी स्वेम खुबूल कर रहे है मेरा उनसे गुदारिश यह है कि आगे आने वाले तीन मेहने में कितने बैट की जरूवत होगी कितने रेंडिसिविर इंजेक्शन की जरूव होगी बिलकुु ठीर की जरूवत होगी वह हमें अभी से इंतजाम करना पड़ेगा और सीजन लाने के लिए हमें आवगमन का सा यहसे आवशक्तर आकि पorry करना पड़ेगी साथ ही साथ जो भी जरुवत पढ़ने की आगे संभावना है वो देखना पड़ेगी बाबई में ऑक्सीजन प्लांट लगाने की घोषना दिसंबर माहा में की गई थी लगबग 200 मैट्रिक टन का ऑक्सीजन प्लांट लगना था उसमें 125 करोन रोपे का निवेश होना था अभ कि मंत्री जी ने कुरपा पूर्वक सेटीस जिला मुख्यालियों पर अक्सीजन प्लांट लगाने की बात किये उसकी समय सीमा तैह हो मेरा ये निवेदन है कि जो भी हम कारियोजना बनाए action plan बनाए वो time bound होना चाहिए समय बद्द होना चाहिए और इसके लिए जिम्मेदा को फुल्फिल ना करे उसकी accountability तैह करना चाहिए तब लोगों को लगेगा कि औरी बातें करने से काम नहीं चलेगा हमें implementation करना पड़े जी तो आगे की तैयारी जो आपने तीसरी लहर की करी इसके लिए medical specialist में बायो टेक specialist में हमें आगाव अभी भी कर रहे हैं तो हमारे मंत्री जी ने फैसला लिया है कि विदेश से अब वो medical oxygen बूलाएं जी फैसला देर में लिया गया लेकिन दुरुस लिया गया विदान मंत्री जी ने फैसला लिया है कि अब हम जो बाहर अपनी देश में बनने वाली vaccine कोरोना की वह बहां नहीं बेजेंगे फैसला देर में लिया गया लेकिन दुरुस लिया गया ऐसा ही हमारे मद्यपदेश में जो फॉर्मिस्ट्रिकल मैनिफेक्ट्रिंग कंपनी ने उनसे मद्यपदेश के मुख्यमंत्री जी सीधी बात करें आगरे करें जो उन्होंने पिछले कुछ दिनों से प्रारंब बटी है और साथ ही और इंजेक्शन दिलाने की व्योस्टा करने के लिए हमारे प्रदेश सरकार को अन्रोध करना चाहिए पचले सब एक और प्रश्ण की तरफ मैं आपका ध्यान चाहूंगा आप केंद्री मंत्री के तौर पर इन चीजों को बहुत करीब से देखते रहें आयरुविज्यान स है भारत का खास्तोर से चिकित्सा पद्वती किस तरह के ट्रीटमेंट की प्रणाली की आवशकता भारत में है या कोई भी बीमारी का ब्रेक हुआ है भारत में तो क्या हम मोडियूल ट्रीटमेंट का मोडियूल क्या होगा हमने ये भी देखा कोरोना के खास्तोर से इस दू संस्थानों के बीच में ब्रिज बने भारत में भोपाल में भी आयर विज्ञान संस्थान है लेकिन एक लीडिंग इंस्टिउशन ऐसा होना चाहिए जो इन सारी चीजों को मॉनिटर करें जैसे हम अभी भी यह ठीक ठीक नहीं पता कर पाएं कि दूसरी लहर के लिए जो क्यामक संस्था हो जो देश में निजी और सरकारी क्षेत्र में गवर्न करें उप्चार प्रणाली को देखिए आपने सही पॉइंट आउट किया हम सोभाग के शाली हैं कि हमारे देश में एम्स जैसी प्रीमियर मेडिकल इंस्टूट है अब उसकी कई ब्रांचे कई राज जो रिटार्ड हो गए हैं पल्मनारी एक्सपर्ट उनकी भी सेवा हमको लेनी चाहिए और रही बात एक कोडिनेशन की एक नोडल एजनसी की तो बायो टेक डिपार्टमेंट जो साइंस एंट टेक्नलोजी डिपार्टमेंट है वो इस दिशा में रिसर्च कर रहा है कि आख बोपाल में जो एमस की इंस्टूट है उसमें बताय गया कि लगबर पांस सो पचास कोविट बैड वहां उपलब्द हैं जिसमें एक सो पचीस नोन ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी वाले बैड उपलब्द हैं जब वहां मरीज जाते हैं तो बता दिया जाता है कि अब यह काम मेडिकल सुपनेंट का हो गया है तो भाई किसी न किसी का कोडिनेशन का तो काम है डिरेक्टर ऑफिस मेडिकल सुपनेंट ऑफिस कोई तो फॉन करके जो मरीज गया है उसके वियोस्था करने का इंजाम कर सकता है इतना कहके फॉन रख दिया जाता है इसी प्रकार अन्य हस् कि हमारे पास injection नहीं है इसके लिए administration के द्वारा injection हमें provide किया जाए तो यह जो perfect coordination होना चाहिए जो नोडल agency की तरह तरफ आपने इशारा किया है वो होना चाहिए वो कमी है जिससे हम अनुने विने करते हैं जिससे गवार करते हैं वो पहली बात तो फोन नहीं उठाता फोन है इसलिए ऐसे ही एक नोडल agency होना चाहिए जो इन सब के बीच में coordination करें और हमारे जो करोना से trust मरीज हैं वो उससे निजात महसूस कर सके जी आपसे बात करते हुए वक्त कैसे निकल गया इसका अंदाजा ही नहीं हुआ और आपसे बात करते हुए यह आकरी सवाल कर रहा ह हुँ मैं आपसे और यह पूरी बातचीत आपसे राजनीतिक नहों कर कोरोना पर केंद्रित रही जो मुझे लगता है कि वक्त को देखते हुए बिलकुल मौजू है पचवरी साब आपसे पूरी बातचीत के दौरान आपने जो भी बाते कहीं हैं उनमें सुझाव हैं एक व मैं देखा और जहां आप को लगा कि ये बात ठीक हुई है उस बात को आपने ठीक भी कहा यह मेरा राजनीतिक सवाल आपसे आखरी सवाल जो आपसे कर रहा हूंँ आज कि राजनीति में एक हमला वर्राज़ू कॉन पीछे हैं चोड़ दीजे्जे हमें तो यही नजर आता ह कि सभी के बीच में ये सिलसला है केंद्र में भी हमें दिखता है कि ना मीटिंग्स हैं ना एक दूसरे के साथ निरंतर बैठना है कौन जिम्मेदार है ये भी हमें पड़ताल तो करनी पड़ेगी लेकिन ये एक दुनिया के सबसे बड़े लोगतांतरिक देश के लिए ये बोला ये लड़ाई कोरोना से है ये राजनेतिक लड़ाई नहीं है कि हम एक दूसरे से लड़े हम जीत कोरोना से हासिल करें ये हमारी कोशित होना चाहिए हमारा मनता भी ये नहीं होना चाहिए कि हम चुना हो या बाकी चीज़ हो वहां अपने आपको विज़ई कैसे बना हमारी priority इस समय कोरोना से निपटने की होना चाहिए यश्प हम पाएं अपनी पीछ थपता पाएं आउसर ये नहीं है कुछ आउसर ऐसे होते हैं जब सब को एक होकर एक स्वर में बोलना होता है जब हमारे देश में युद्ध काल होता है तब हम किसी भी राजनेतिक दल के क्यों ना हो कोई भी क्यों ना हो हम सब मिल जुड़ कर हम अपने देश की रक्षा करते हैं इसी प्रकार से कोरोना से भी रक्षा करने में हमें एक होना चाहिए जैसे एक कभी ने कहा है कि आज सारा देश अपने लाम पर है जो जहां पर है वतन के काम पर है कोरोना से लड़ने के लिए हम सब को एक जो ठोटना पड़ेगा एकागर भाव से बगेर किसी एक दूसरे पर कटाक्ष कियो हुए हम कोरोना से मुक्ति कैसे पाएं इस दिशा में हमें कदम बलाने पड़ेंगे और इसके लिए केंद्रिस्तर पर भी सारे राजनेतिक दलों की बैठक प्रदान मंत्री जी बुलाएं और राजिस्तर पर भी सारे राजनेतिक दलों की बैठक मुक्य मंत्री जी बुलाएं और जो सो जहां आएं उन पर अमल करें ऐसी मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ आपको, आपसे बात करना हमेशा एक सुख़द यात्रा की तरह होता है, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत धन्यवाद, ये थे कॉंग्रिस के वरिष्ट देता, पूर्व के इंद्रिये मंतरी, सुरेश पचोरी जी, जिन से हमने बात की, ख जब देजे, बहुतु है